हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं Cipla के बारे में। Cipla एक फार्मास्यूटिकल सेक्टर की नामी कंपनी है और यहाँ पर आप लोगों को ये सेक्टर की एक बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनी है। तो इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है, इसलिए इसका जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए लेकर आए हूँ। इसका हम क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम इसका जो रिजल्ट है उसको कंपेयर करेंगे और उसके साथ साथ यहाँ पर से आप लोगों को ये भी बताऊँगा क्या कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, कंपनी ने डिविडेंड दिया है तो कितने रुपीज़ का दिया है, आने आप लोगों को जो डिविडेंड है उसका अमाउंट कब तक आप लोगों के अकाउंट में आ जाएगा, वो सारी की सारी चीज़ें हम बात करेंगे। तो यहाँ पर से Cipla के रिजल्ट के ऊपर आ चुके हैं। Cipla आप लोग देख सकते हो Cipla, और यहाँ पर आप लोगों को इसका जो रिजल्ट है फोर्टीन ऑफ मई को आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और रिजल्ट में यहाँ पर से सबसे पहले पेज पर डिविडेंड की अनाउंसमेंट देखने को मिल जाती है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने यहाँ पर से आ, आज की जो मीटिंग है उसमें फाइव रुपीज़ पर शेयर का यहाँ पर से डिविडेंड देने की बात की है और यहाँ पर से 2020-21 ईयर के लिए फाइव रुपीज़ पर शेयर इसका डिविडेंड पे आउट करने का यहाँ पर से बात चल रही है। तो इसके ऊपर आप लोगों का जो डेट है इसके ऊपर कोई भी प्रकार का डेट यहाँ पर से एग्जैक्टली नहीं बताया गया है, पर यहाँ पर से ये ज़रूर बताया गया है जो यहाँ पर से ये डिविडेंड सब्जेक्ट है, ये जो शेयर होल्डर्स, जो बड़े बड़े जो शेयर होल्डर्स है उसके मतलब वो अकाउंट में आ जाएगा। कब कब तक आ जाएगा? With in thirty days, thirty days के आजू बाजू एनुअल जनरल मीटिंग होने के डेट के थर्टी डेज़ के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर से एनुअल जनरल मीटिंग के थर्टी डेज़ के बाद आप लोगों के जो अकाउंट में ये डिविडेंड पे आउट हो जाएगा। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में। तो यहाँ पर से हम रिजल्ट के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर ये सारी की सारी जो अमाउंट्स है वो करोड़ में है। कंपनी का जो रिजल्ट है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट यहाँ पर आप लोगों में दिखा रहा हूँ और हम कंपेयर करेंगे क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसका कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का जो इनकम है और अदर इनकम से मिलाकर यहाँ पर से टोटल इनकम कंपनी की इस क्वार्टर की यहाँ पर से आप लोगों को four thousand six hundred sixty six point five eight crore rupees की इस कंपनी की इनकम देखने को मिल जाती है। टोटल इनकम जो यहाँ पर से क्वार्टर एंड क्वार्टर आप लोगों को अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल रहा है, पर पिछले साल मार्च क्वार्टर को इस साल के मार्च क्वार्टर से कंपेयर करें तो आप लोगों को थोड़ा सा उछाल देखने को मिल रहा है, ऑलमोस्ट टू करोड़ ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं टू हंड्रेड करोड़ रुपीज़ के आसपास का। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। कंपनी का जो यहाँ पर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इस कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस रहा है, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का परफॉर्मेंस है थोड़ा अच्छा देखने को मिल रहा है, पर क्वार्टर एंड क्वार्टर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है इनकम के मामले में। अभी बात कर लेते हैं कंपनी का जो एक्सपेंस है वो कैसा रहा है। तो कंपनी का एक्सपेंस मेजोरिटी यहाँ पर से अदर अदर मतलब अदर एक्सपेंस से और यहाँ पर से मटेरियल ऑफ कॉस्ट से यहाँ पर से सबसे ज़्यादा एक्सपेंस हो रहा है कंपनी का और एम्प्लॉयज़ की फ़ीस में से, ठीक है। तो ये सारा का सारा एक्सपेंस यहाँ पर हम मिलाकर यहाँ पर टोटल एक्सपेंस कंपनी का बन जाता है four thousand one hundred twenty.
222.85 करोड़ रुपीस का इस कंपनी का टोटल टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर का देखने को मिल जाता है। जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर इसका जो एक्सपेंस है वो भी यहाँ पर फ्लक्चुएट देखने को मिल रहा है। कभी भी इसका जो एक्सपेंस है आप लोगों को डायरेक्टली ऐसा नहीं देखने को मिलेगा कि आ, कभी ग्रेजुअली या अच्छे तरीके से बढ़ता हुआ या अच्छे तरीके से गिरता हुआ, ठीक है, बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन चलती है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। कंपनी के expense year on year basis पर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ नोटिस करके रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का profit and loss before tax. तो टैक्स देने से पहले कंपनी का रिजल्ट आप लोग देखोगे तो कैसा देखने को मिल रहा है, तो 543.773 करोड़ रुपीस का कंपनी का profit and loss before tax देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप लोगों को इस क्वार्टर एंड क्वार्टर की बात करें बहुत ज़्यादा 45% की गिरावट देखने को मिल रही है इसके जो प्रॉफिट के अंदर, तो ये चीज़ याद रखना। और उसके साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है, पर यहाँ पर से हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर गिरावट देखने को मिल रही है, वो भी आप लोगों को चीज़ ध्यान में रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट आप लोगों को देखने को मिल जाता है 411.51 करोड़ रुपीस का, जो यहाँ पर से क्वार्टर एंड क्वार्टर अगेन गिरता हुआ नज़र आ रहा है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम बात करें तो भी आप लोगों को गिरता हुआ नजर, बढ़ता हुआ तो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पर हम बात करें पिछले साल 2020 मार्च क्वार्टर को 2021 मार्च क्वार्टर से हम कंपेयर करें तो भी आप लोगों को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। क्वार्टर एंड क्वार्टर परफॉर्मेंस अच्छा, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है इस कंपनी का, पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी बात कर लेते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम के बारे में। टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम देखने को मिल जाती है इस कंपनी की three hundred twenty eight point eight crore rupees की इस क्वार्टर की, जो आप लोगों को क्वार्टर एंड क्वार्टर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी यहाँ पर से गिरावट देखने को मिल रही है, जो आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो आप लोग पता चल जाएगा बहुत बड़ी गिरावट है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम बात करें तो, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाती है इस कंपनी की टोटल कंप्रहेंसिव इनकम। उसमें भी आप लोगों को पहले तो 2020 मार्च क्वार्टर को कंपेयर करें 2021 मार्च क्वार्टर से, तो पहले तो माइनस में थी इसकी जो इनकम थी, आ, मतलब नेट प्रॉफिट था आप लोग बोलोगे तो, तो वो भी प्लस में तो आ चुका है, जो एक अच्छी बात है। पर यहाँ पर कंपनी अच्छा अच्छा खासा परफॉर्मेंस अभी क्वार्टर एंड क्वार्टर नहीं दे पा रही है। अभी हम बात कर लेते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप लोगों को कंपनी का परफॉर्मेंस है वो अच्छा होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर के बारे में। ईपीएस कैसे चल रहा है अभी की बात करें five point three one three पर रुपीज़ का इसका ईपीएस चल रहा है, जो पिछले क्वार्टर के अंदर पिछले क्वार्टर के अंदर आप लोगों को 9.28 रुपीज़ पर ईपीएस चल रहा था इसका आ, आप लोग देख सकते हो रुपीज़ का। और उसके साथ साथ हम बात करें कंपनी का ईयर ऑन ईयर ईपीएस कैसा है तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसका ईपीएस ऑलमोस्ट टेन रुपीज़ से बढ़ा हुआ है। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है पर कंपनी का क्वार्टर एंड क्वार्टर परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दिख रहा है ये अभी आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखनी है। कंपनी का यहाँ पर से दिक्कत कहाँ पर हो रही है तो इसका जो फार्मास्यूटिकल जो सेगमेंट है उससे सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है और उसके अंदर ही यहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिल रहा है सिक्स हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का। इसी की वजह से यहाँ पर से डायरेक्टली इसके रेवेन्यू के ऊपर असर पड़ रहा है। सेम टू सेम यहाँ पर भी आप लोग देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा फार्मास्यूटिकल जो सेक्टर है वहाँ पर सेगमेंट से ही यहाँ पर सबसे ज़्यादा रेवेन्यू होता है इस कंपनी से। तो यहाँ पर वहाँ पर ही दिक्कतें मतलब हो रही है, इसलिए वजह से यहाँ पर से जो इसका रिजल्ट है वो डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर। वरना तो ओवरऑल आप लोगों को रिजल्ट है वो एवरेज सा है, इतना ज़्यादा मेरे को खास रिजल्ट नहीं लगा। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का जो ईयर ऑन ईयर बेसिस मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसका जो आ, आप लोग बोल सकते हो आ, आप लोगों को लोन्स देखने को मिल जाती है नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर, तो वो, वो आप लोगों को same to same fifty two point nine nine crore rupees की देखने को मिल रही है। और उसके साथ साथ यहाँ पर हम बात करें करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर, करंट एसेट्स के ऊपर इसकी लोन्स की बात करें तो आप लोगों को almost two point five eight crore rupees की इसकी लोन देखने को मिल जाती है, जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। यहाँ पर आप लोगों को बोरोइंग की बात की जाए तो बोरोइंग आप लोगों को कंपनी की घटती हुई देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट अभी आ, पहले two thousand three hundred sixty nine point two eight crore rupees की थी और अभी की बात करें one thousand two hundred two point seven five crore rupees की बोरोइंग हो चुकी है, जो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और ये करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर भी बोरोइंग घटाई जा रही है कंपनी के द्वारा, तो ये एक कंपनी डेट फ्री हो जाती है कंपनी आने वाले समय में, तो भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी का जो प्रोविज़न है उसके बारे में बात कर लेते हैं, कंपनी का प्रोविज़न कैसा है। तो कंपनी का प्रोविज़न आप लोगों को one thousand seven seventy eight point three two crore rupees का इसका प्रोविज़न देखने को मिल रहा है, जो भी आप लोग देख सकते हो सामने। अभी मैंने आप लोगों को जो भी सारी चीज़ें बतानी थी वो आप लोगों को मैंने बता दी है। आप लोगों को जो जो मेन मेन चीज़ें थी आप लोगों को मैंने बता दी है। तो आप लोगों को अभी डायरेक्ट इसके चार्ट पैटर्न के ऊपर लेकर चलता हूँ। तो यहाँ पर से चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो यहाँ पर आप लोगों को Cipla का चार्ट पैटर्न आप लोगों को अभी नौ सौ चार रुपये का शेयर देखने को मिल रहा है। आज के दिन पाँच पाँच रुपये की उछाल देखने को मिल रही है। और उसके साथ साथ फाइव डेज़ की बात करें वन पॉइंट सिक्स परसेंट की उछाल है। वन मंथ में इसमें गिरावट देखने को मिल रही है वन पॉइंट वन परसेंट के आसपास की गिरावट है। सिक्स मंथ में टू ट्वेंटी परसेंट की उछाल देखने को मिल रही है ट्वेंटी ट्वेंटी टू परसेंट की। और उसके साथ साथ वन ईयर की बात करें फिफ्टी एट फिफ्टी नाइन परसेंट की उछाल है। फाइव ईयर में इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है सेवेंटी सेवेंटी एट परसेंट का इसका परफॉर्मेंस रहा है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो three thousand three thousand seven hundred fifty one percent का इसका परफॉर्मेंस रहा है। तो यहाँ पर से इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है मेरे हिसाब से इससे कोई अलग मैं कंपनी लेता हूँ तो मेरे को इससे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा, ऐसा मेरा सोचना है। तो आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी है, इसके अंदर मेरे हिसाब से अभी बाय करना या सेल कर, सेल तो कर सकते हो, आप लोगों को प्रॉफिट में हो, अच्छे खासे प्रॉफिट में हो तो कोई दिक्कत नहीं है, सेल कर सकते हो। पर बाय करना इस कंपनी की, मतलब और भी बहुत सारी कंपनियाँ हैं मार्केट के अंदर जो इससे अच्छी है और इससे अच्छा रिटर्न दे सकती है, तो इसी की वजह से मैं ये बोल रहा हूँ। और उसके साथ साथ आप लोगों को होल्ड करना है तो कर सकते हो थोड़े दिन, मतलब कोरोना वायरस जब तक जब तक नहीं चला जाता तब तक, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। तो बस आज के लिए हम लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.